एपिसोड की शुरुआत होती है और हम देखते हैं इन लोगों के ऊपर कोई अनजान ताकत हमला कर देती है, पर किसी तरह Empress अपनी ताकत से उस हमले को रोक देती है। यहाँ पे सभी लोग काफी शुक्रिया करते हैं Empress का कि उसने अपनी ताकत की मदद से इस सप्रेशन को रोक दिया। Empress फिर यहाँ पे इसे कहती है कि ओल्ड शैडो डीमन, अब छुपने का कोई फायदा नहीं है, अब बाहर भी आ जाओ। वो आदमी फिर इसके सामने आ जाता है और इसे बताता है कि हमारे जो फाइव मेजर सेक्ट्स है वो इस चीज से बिल्कुल भी खुश नहीं है कि तुम डेमोनिक दाव की लीडर हो। मेरे हिसाब से अगर करंट अफेयर्स को देखे तो तुम्हें अपनी लीडरशिप को किसी और को सबमिट कर देना चाहिए। यहाँ पे इसके अलावा और भी काफी सारे लोग आए होते हैं, जैसे कि poison valley leader snake venom, demonic soul sect elder soul destroyer, yin yang sect leader Wei Ying Yang, scorpion gate lady scorpion और shadow demonic sect leader old shadow demon. इन सबको देख के एल्डर ने कहते हैं कि आप लोगों को शर्म नहीं आ रही, आप पांच स्ट्रॉन्ग कल्टीवेटर जो कि इमॉर्टल एम्परर रेल्म में हो, वो यहाँ पे हेवनली डेमोनिक सेक्ट को फोर्स करने के लिए आए हो। वहीं पे Ning Tian सोच रहा होता है कि ये पांचों इमॉर्टल एम्परर रेल्म में है, क्या मेरी वाइफ इन सबको रोक पाएगी? तभी इसकी सिस्टम इसे बताती है कि होस्ट यहाँ पे अपनी वाइफ को हल्के में ले रहा है, उसे बस अभी बैठ के एंजॉय करना चाहिए जो शो उसके सामने हो रहा है। ये सोचता है कि वर्स्ट सिनेरियो में ये हो सकता है कि मैं अपने एम्परर पंच स्किल को एक्टिवेट कर दूं ताकि मैं अपनी वाइफ की मदद कर सकूं। तभी Empress ने कहती है कि तुम लोग लीडर बनना चाहते हो, पर क्या तुम उसके काबिल भी हो क्या? इसकी ये बात सुन के लोग कहते हैं कि उन्होंने उनकी बातों को बिल्कुल भी अटेंशन नहीं दिया, लगता है Empress का कल्टीवेशन सबसे ज्यादा ताकतवर है। याउची कहते कि हाँ, बैटल को कोई भी होने से नहीं रोक सकता, पर वही Ning Tian कह रहा होता है कि यही मेरी वाइफ है, वो सबको डोमिनेट करके रखती है। उतने में यहाँ पे स्कॉर्पियन लेडी कहती है कि Empress तुम काफी ज्यादा घमंडी हो, तो हमें ब्लेम मत करना तुम्हारे ऊपर हमला करने के लिए। ये फिर एल्डर सोल डिस्ट्रॉयर को कहती है कि हमारे ट्रेजर जो कि हमारा सेक्ट का है उसे निकाल लो, और ये होता है सोल डिस्ट्रॉइंग डायग्राम, और इसका यूज करते ही यहाँ पे काफी सारी आत्माएं आ जाती है। यह आदमी फिर से बताता है इस लो ग्रेड इमॉर्टल वेपन को बनाने के लिए मैंने नौ हजार नौ सौ निन्यानवे सोल को इसके अंदर ट्रैप कर दिया है, जो कि कभी भी रिकार्नेट नहीं हो सकते। वैसे तो मैं एक साथ इतने सारे सोल्स को समन नहीं कर सकता, पर मैं करीब एक हजार सोल्स को तो समन कर सकता हूँ, जो कि तुम्हारे सेक्ट को तबाह करने के लिए काफी रहेंगे। इसकी ये बात सुन के लोग सोच रहे होते हैं कि इमॉर्टल वेपन ये काफी एक्सट्रीमली ताकतवर होता है, अगर ये वेपन ये लाया है तो इसे हराना काफी मुश्किल है, क्योंकि उसके लेवल से हमें बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि उसके पास पूरी फौज है जिनसे लड़ते लड़ते हम सभी मारे जाएंगे। वही Ning Tian का सिस्टम उसे बता रहा होता है कि होस्ट को घबराने की कोई जरूरत नहीं है, उसका थंडर ट्रिब्यूशन आसानी से इन सबको यहाँ पे खत्म कर सकता है। उसी के साथ ये घोस्ट जो है वो इसके यहाँ पे सोल पर्ल के लिए काफी अच्छे रिसोर्सेस हो सकती है। पर Ning Tian कहता है ये तो अच्छी बात है, पर मुझे वो सोल डिस्ट्रक्शन डायग्राम चाहिए, मैं उसका यूज करना चाहता हूँ। उतने में Empress ने कहती है कि तुम सब लगता है तैयार होके आए हो, तुम सभी के पास इमॉर्टल वेपन है। ये कहती कि हाँ, हम सभी के पास इमॉर्टल वेपन है और आज तुम्हारा खात्मा होके रहेगा। तभी Ning Tian इसे कहता है कि वाइफ तुम्हें घबराने की कोई जरूरत नहीं है, ये लोग भौंकने के अलावा कुछ नहीं कर सकते। वेपन यहाँ पे मास्टर के ऊपर डिपेंडेंट होता है कि उसका मास्टर उसे कैसे यूज करता है। अगर मास्टर को उसे यूज करना नहीं आता तो वो किसी काम का नहीं है। इस ओल्ड डिस्ट्रॉयर को तो मेरे ऊपर छोड़ दो। वो आदमी फिर से कहता है कि लड़के, बिना Empress की प्रोटेक्शन के मैं तुम्हें एक उंगली से मार सकता हूँ। तभी यहाँ पे Empress हवा में चले जाने लग जाती है और यहाँ पे वो ब्रेक थ्रू करने लग जाती है। यहाँ पे वो काफी सारे डेवन रेल में ब्रेक थ्रू कर जाती है और इन्हें कहती है कि अब मैं सोच रही हूँ कि आखिरकार तुम्हारे साथ क्या करना चाहिए, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे चैलेंज करोगी। ये देख के लेडी स्कॉर्पियन इन्हें कहती है कि ये तो इमॉर्टल एम्परर रेल्म के एकदम पीक पे है, ओल्ड घोस्ट तुमने तो ये बिल्कुल भी नहीं बताया था। तो वो बूढ़ा आदमी कहता है कि घबराओ मत, अगर हम सब एक साथ उसके ऊपर हमला करें तो वो हमारे सामने बिल्कुल भी नहीं टिक सकती। ओल्ड शैडो डीमन फिर यहाँ पे सोल डिस्ट्रॉयर को कहता है कि अपने तीन हजार सोल्स को एक साथ निकाल दो ताकि हम उसके साथ जीत सके। और सोल डिस्ट्रॉयर ऐसे ही करता है, वो यहाँ पे तीन हजार सोल्स को निकाल देता है और ये सब मिलकर Empress के ऊपर हमला कर देते हैं। ओल्ड शैडो डीमन यहाँ पे सोल डिस्ट्रॉयर को उसे फॉलो करने के लिए कहता है ताकि वो Empress को मार सके। वहीं पे Ning Tian यहाँ पे सभी शैडो से लड़ते हुए उन्हें कह रहा होता है कि अगर तुम मेरी बात सुनो तो मैं तुम्हें मुक्ति दे दूंगा। इसे ऐसा देख के लोग सोच रहे होते हैं कि आखिरकार फैमिली हेड इन घोस्ट से लड़ते हुए इतने ज्यादा शांत कैसी है। और इन सभी को शॉक करने की वजह से इसे यहाँ थंडर रेवोल्यूशन रीस्टेन फॉर्मेशन मिल जाता है, जिसका यूज करके ये यहाँ पे जितने भी घोस्ट होते हैं जो कि इसकी बात नहीं सुन रहे होते उन सबको यहाँ पे तबाह कर देता है। और उसी के साथ सोल डिस्ट्रॉयर का भी कनेक्शन अपने घोस्ट से टूट जाता है। Ning Tian फिर इन सभी सोल्स को कहता है अगर तुम्हें मेरी मदद की जरूरत है तो मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, पर तुम्हें मेरा साथ देना पड़ेगा, तभी तुम्हें फ्रीडम मिल सकती है। ये देख के यहाँ पे सभी लोग हैरान होते हैं क्योंकि यहाँ पे एक फॉर्मेशन बना रहा होता है। ये लोग सोच रहे होते हैं कि आखिरकार फैमिली हेड को फॉर्मेशन कैसे बनानी आती है। तभी यहाँ पे Ning Tian के हाथ में सोल डिस्ट्रॉयर का वेपन लग जाता है और वो यहाँ पे सोल डिस्ट्रॉयर को कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया इन तीन हजार सोल्स के लिए। यहाँ पे सोल डिस्ट्रॉयर इनसे पूछता है कि आखिरकार ये सब चल क्या रहा है, आखिरकार वो लड़का है कौन और उसने मेरे डायग्राम को रिफाइन कैसे किया। एक बंदा इसे कहता है कि वो एक ट्रैश के अलावा कुछ नहीं है, पर यहाँ पे डेमोनिक शैडो उसे कहता है कि नहीं, उसने बस प्रिटेंड किया कि वो वीक है, उन्होंने हमें धोखा दिया है। तभी Empress इनके ऊपर हमला करते हुए कहती कि तुम सबके पास बातें करने का समय है पर लड़ाई करने का नहीं, और ये इन सबके ऊपर हमला कर देती है। यहाँ पे डेमोनिक शैडो इन सबको इससे बचने के लिए कहता है पर इनमें से कोई भी बच नहीं पाता, जिस वजह से इन्हें काफी चोट आती है। इनका एक साथी इन्हें कहता है कि अब उनके हम ट्रैप में फंस चुके हैं, हम चाहे भी तो अब कुछ नहीं कर सकते। तो यहाँ पे डेमोनिक शैडो इन्हें कहता है कि घबराओ मत, अगर हम इमॉर्टल वेपन को सेक्रीफाइस कर दे तो हम किसी तरह Empress को मारने में कामयाब हो जाएंगे, उसके बाद हम बाकी चीजों को हैंडल कर लेंगे। ये सब फिर मिलकर Empress के ऊपर हमला कर देते हैं। Empress उसे बचने की कोशिश करती है पर वो बच नहीं पाती है और ये लोग उसे पकड़ लेते हैं, जिस वजह से Empress यहाँ पे हिल नहीं पा रही होती है। तभी डेमोनिक शैडो यहाँ पे सोल डिस्ट्रॉयर को कहता है कि जल्दी करो और अपने डायग्राम को यहाँ पे लाओ ताकि हम Empress को मार सके। और सोल डिस्ट्रॉयर फिर Ning Tian के ऊपर हमला कर देता है और उसे कहता है कि ब्रैट, आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे डायग्राम को रिफाइन करने की, आज तुम्हारी मौत मेरी हाथों से लिखी हुई है। और यहाँ से जो कहानी है वो तो भी कंटिन्यू हो जाती है। अगर यहाँ तक आप देख रहे हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और comment करना मत भूलना। मुझे पता है ये काफी छोटी वीडियो है क्योंकि ये चैप्टर हफ्ते में आता है और जो मैंने पहले एक्सप्लेन किया है वो एक साथ काफी सारे एपिसोड को कंबाइन करके कर दिया है। तो प्लीज गाइस अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और comment करना मत भूलना और बताना मत भूलना कि ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। तो जाते ही दूसरे पे इतना ही कहूंगा, thanks for watching, next video मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। और हाँ, इसका अगले एपिसोड कुछ ही दिनों में आ जाएगा, तब तक के लिए वेट कीजिए। Thanks for watching guys, next video मिलता है।